जय हिंद फ्रेंड, आज का जो टॉपिक है आधुनिक भारत का इतिहास, जिसमें मोस्ट इंपोर्टेंट हम क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके आने वाली हर एग्जाम के लिए बहुत यूजफुल होने वाली फ्रेंड। ठीक है, तो देखते हैं आज का टॉप क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन कब लागू किया गया और श्रीरंगपट्टनम में ट्री ऑफ लिबर्टी कब लगाया गया। अगर दोनों क्वेश्चन के आंसर मालूम होगा तो आप कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर करेंगे। चलो तो स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। आज के यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन है मेरा, युद्ध के बाद भारत ऐसा घाव बन जाएगा जो ब्रिटिश साम्राज्य की ताकत को छीण कर देगा। यह कथन किसने कहा था? ध्यान रखिएगा, ये कथन क्या है, कथन ध्यान से देखिए। युद्ध के बाद भारत एक ऐसा घाव बन जाएगा जो ब्रिटिश साम्राज्य की ताकत को छीट कर देगा। किसने कहा था? तो लॉर्ड वेवल ने कहा था। किसने कहा था? Lord Wavell. Option number A यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके बारे में हम देखते हैं, लॉर्ड वेवल एक अक्टूबर उन्नीस सौ तैंतालीस से इक्कीस फरवरी उन्नीस सौ सैंतालीस तक यह भारत के क्या थे? वायसराय थे। क्या थे? ये भारत के वायसराय थे। क्वेश्चन नंबर हम टू देखते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर टू, बॉम्बे के अखबार में, बॉम्बे के अखबार में new lamps for old, new lamps for old नामक लेख किस आदिवादी नेता ने लिखा था? तो अरबिंदो घोष जो आदिवादी नेता ने इसने ही लिखे थे न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड। ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन का आंसर। इसके बारे में हम देख लेते हैं यहाँ पे। यह लेख और अरबिंदो घोष ने लिखा था। कांग्रेस के भीतर आतिवाद का पहला उदाहरण लेख श्रृंखला में लिखा गया था। अगला देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्ड, थर्ड क्या है यहाँ पे, चीन, मेसोपोटामिया, पार्सिया में भारतीय सैनिक के इस्तेमाल के खिलाफ अंग्रेज के किस अधिवेशन में प्रस्ताव पारित किया गया? किस अधिवेशन में? तो मद्रास अधिवेशन 1927 में पारित किया गया था। ध्यान रखिए, मद्रास अधिवेशन 1927 में। इसके बारे में यहाँ पर देखते हैं हम कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने शुरुआत से ब्रिटिश सरकार की भारत के संबंध में नीति विदेश का विरोध किया था। खास तौर पर भारत के पड़ोसियों के विरुद्ध भारत के इस्तेमाल बेस के रूप में इस्तेमाल करने का पुरजोर विरोध किया गया। उन्नीस सौ सत्ताईस के मद्रास अधिवेशन में कांग्रेस ने अन्य देशों में भारतीय सैन्य का इस्तेमाल की आलोचना की और इसके विरुद्ध का क्या प्रस्ताव पारित भी किया। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, किस युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव युद्ध के बंदी थे? तो प्रथम कर्नाटक युद्ध में इसमें जो रॉबर्ट क्लाइव थे इनको युद्ध के बंदी बना दिया गया था। किसमें? प्रथम कर्नाटक युद्ध में। आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था। ठीक है, तब तक इसके बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं। प्रथम कर्नाटक युद्ध सत्रह सौ चौवालीस से सत्रह सौ अड़तालीस के बीच लड़ा गया। इस युद्ध में रॉबर्ट क्लाइव को युद्ध का बंदी बनाया, परंतु किसी तरह भाग निकलने में सफल रहा।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा गलत है? खोंड विद्रोह, चक्र बिसोई, गोंदा डोरा अभियान, कोरला मल्लय, भुआन या जुआंग विद्रोह, रत्ना पटनायक। तो सभी जोड़े क्या है? सही है। सभी जोड़े क्या है? ये सही है। देखते हैं इसके बारे में हम कि खोंड विद्रोह 1845 1855 में हुआ था। खोंड उड़ीसा की एक जनजाति है। क्या है? उड़ीसा की क्या है? एक जनजाति है, ध्यान रखेंगे ये। Question number six, National Herald नामक समाचार पत्र की स्थापना किसने की थी? तो जवाहरलाल नेहरू ने की थी। किसने? जवाहरलाल नेहरू ने नेशनल हेर-, नेशनल हेराल्ड नामक समाचार पत्र की स्थापना किए थे। ठीक है, आगे देखते हैं। यहाँ पे अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। सेवन क्या है, पहले इसके बारे में हम देख लेते हैं। यहाँ पे नेशनल हेराल्ड, जो नेशनल हेराल्ड है समाचार पत्र के स्थापना जवाहरलाल नेहरू ने लखनऊ में 9 सितंबर 1938 को किए थे। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर यहाँ पर सेवन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब लागू किया? तो 1956 में राज्य पुनर्गठन अधिनियम लागू किया गया। इसके बारे में हम देख लेते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है कुछ पॉइंट। दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन में फजल अली के नेतृत्व में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया। इस आयोग ने 30 सितंबर 1955 को अपनी रिपोर्ट सौंपी। इस रिपोर्ट के आधार पर राज्य पुनर्गठन अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में पारित किया। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं, भारत में वित्त के विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया किसने शुरू की? तो लॉर्ड मेयो ने की थी। क्या की थी? लॉर्ड मेयो ने भारत में वित्त विकेंद्रीकरण की प्रक्रिया शुरू किए थे। इनके बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं यहाँ पे। क्या है? लॉर्ड मेयो भारत के चौथे वायसराय थे। लॉर्ड मेयो जो थे भारत के चौथे वायसराय थे। 12 जनवरी अठारह सौ उनहत्तर से 8 फरवरी अठारह सौ बहत्तर तक भारत के वायसराय थे। उन्होंने वित्त विकेंद्रीकरण की व्यवस्था शुरू की और विदेश नीति में उन्होंने हस्तक्षेप न करने की नीति अपने। भारत की पहली जनगणना उनके कार्यकाल में हुई थी। क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं, भारत और पाकिस्तान के एक संधि प्रत्येक वर्ष अपने परमाणु ठिकाने की सूची एक दूसरे के साथ साझा करते हैं। इस संधि पर कब हस्ताक्षर किए? तो उन्नीस सौ अट्ठासी में किया गया था। कब? उन्नीस सौ अट्ठासी में ये हस्ताक्षर हुआ था। ठीक है, इसके बारे में देख लेते हैं हम यहाँ पे। इस संधि पर 31 दिसंबर 1988 को हस्ताक्षर किए गए और 22 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से संधि लागू हो गई। इस संधि के तहत दोनों देश प्रत्येक वर्ष जनवरी माह में अपने परमाणु ठिकाने की सूची एक दूसरे के साथ साझा करते हैं। अगला देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टेन, भारत विभाजन के विरुद्ध 3 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को किसने काला दिवस के रूप में मनाया था? हिंदू महासभा ये काला दिवस के रूप में मनाया जाता है। उसी समय से 3 जुलाई को काला दिवस के रूप में मनाया जाता है, ब्लैक डे।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। Question number eleven, Indian National Association, Indian National Association की स्थापना कलकत्ता में किसने की थी? तो सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना किए थे। कब? कलकत्ता में किए थे ये। देखते हैं इसके बारे में। सुरेंद्र नाथ टैगोर 26 जुलाई 1876 को आनंद मोहन बोस के साथ मिलकर कलकत्ता इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की। 1885 में इस संगठन का विलय कांग्रेस में कर दिया गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, गुरुमुखी लिपि किस गुरु के द्वारा शुरू किया गया? तो गुरु अंगद के द्वारा शुरू किया गया गुरुमुखी लिपि। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम आते हैं, देखते हैं पहले इसके बारे में देख लेते हैं। गुरु नानक सिख धर्म के संस्थापक थे। उन्होंने अपने बाद गुरु अंगद को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। गुरु अंगद सिख धर्म के दूसरे गुरु थे। गुरु अंगद गुरु नानक की रचनाओं संकलन किया और उन्होंने गुरुमुखी लिपि का विकास भी किया। अगला देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टीन, स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस घटना के विरोध में वापस कर दी थी? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी थी। देखते हैं यहाँ पे कि रविन्द्रनाथ टैगोर 1915 में ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया। 13 अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस जालियांवाला बाग हत्याकांड से आहत होकर उन्हें नाइटहुड की उपाधि वापस कर दी। इस संदर्भ में लॉर्ड चेम्सफोर्ड को पत्र लिखा था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन देखते हैं, भारत के साथ व्यापार करने के लिए संयुक्त स्टॉक कंपनी शुरू करने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? ये डच लोग थे। कौन थे? डच लोग थे। इसके बारे में देखते हैं यहाँ पे, लाभ को अधिकतम करने के लिए डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने 20 मार्च सोलह सौ दो को एम्स्टर्डम में दुनिया का पहला स्टॉक मार्केट स्थापित किया, जिसमें निवेशक कमोडिटी फ्यूचर्स पर साटा लगा सकते थे और ट्रेडिंग कंपनी में स्टॉक खरीद सकते थे। यह भारत के साथ व्यापार करने के लिए संयुक्त स्टॉक कंपनी शुरू करने वाली डच ईस्ट इंडिया कंपनी थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, श्रीरंगपट्टनम में ट्री ऑफ लिबर्टी किसने लगाया? तो टीपू सुल्तान ने लगाया। किसने लगाया? टीपू सुल्तान ने। Tree of liberty Tipu Sultan द्वारा श्रीरंगपट्टनम में लगभग सत्रह सौ चौरानवे में लगाया गया था, जब उन्होंने मैसूर के जेकोबिन क्लब का समर्थन किया था। मैसूर का जेकोबिन क्लब भारत में गठित पहला क्रांतिकारी रिपब्लिकन संगठन था। ये संगठन फ्रांसीसी रिपब्लिक अधिकारियों द्वारा भी किया गया था।
अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन देखते हैं। सिक्सटीन क्या है? निम्नलिखित में से किसे विलियम बेंटिंक ने सिंध के अमीरों के साथ संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए भेजा था? किसे भेजा था? तो हेनरी पोंटिगर को भेजा था। कहाँ पे? विलियम बेंटिंक के साथ हस्ताक्षर करने का अमीरों पर हेनरी पोंटिगर को। देखते हैं यहाँ बारे में कि सन अठारह सौ इकतीस में विलियम बेंटिंक ने कर्नल हेनरी पोंटिगर को सिंध के अमीरों के साथ एक संधि पर हस्ताक्षर करने के लिए भेजा। आखिरकार संधि पर हस्ताक्षर किए गए और इसने सिंधु के नेविगेशन के खोल दिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, क्वेश्चन नंबर सेवेंटी, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश व्यक्तिगत के गवर्नर जनरल के दौरान सिंध पर कब्जा कर लिया था? तो लॉर्ड एलन बरो ने कर लिया था। किसने? लॉर्ड एलन बरो ने कब्जा कर लिया था। वर्ष 1831 में रणजीत सिंह ने विलियम बेंटिंक को सिंध को आपस में बांटने का प्रस्ताव दिया। बेंटिंक उनके सुझाव से इतने प्रभावित नहीं हुए। वर्ष 1843 में चार्ल्स नेपियर के नेतृत्व में मियानी का युद्ध समाप्त हो गया। लॉर्ड एलनबरो के शासनकाल के दौरान सभी अमीरों ने आत्मसमर्पण कर दिया और सिंध पर कब्जा कर लिया। तो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।